20 रुपे वाले ठेले के मोमोज या 5 स्टार के 500 रुपे के 4 मोमोज कौन से हैं बेटर? जी हाँ आज हम यही पता लगाने वाले हैं क्योंकि मैं करने वाली हूँ जैपुर के सबसे बेस्ट रेस्टराउंट के सबसे महंगे वाले मोमोज ओरर यहाँ आप देख सकते हो मैंने जुमाटो खोल लिया है और उसमें मैंने सीधा सर्च किया है मोमोज और यहाँ पर आप देख सकते हो भाई सबसे जो महंगा आएगा ना मैं उसमें से मंगाने वाली हूँ मैंने स्क्रोल किया, स्क्रोल किया, स्क्रोल किया और मुझे काफी सारे options दिखे और मुझे किसी ने ये restaurant suggest किया था यहाँ पर साड़े 500 रुपए का एक momos की मतलब plate है, साड़े 500 रुपए की आपको पड़ेगी और मैंने ये देखते ही instantly order कर लिए और मुझे पता ही बहुत fancy आने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हूँ, payment हो चुका है अब बस मैं वेट करे हूँ, जल्दी से मेरा order आ जाए meanwhile मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर हुआ क्या अगर आपको सस्ते से सस्ते momos खाने है ना तो फिर एक ही option है, आपको लाने पड़ेंगे ठेले पेसे तो मैंने अपने एक friend को call किया और ठेले वाले 20 रुपए के momos बंगवाए उसको आने में टाइम लग रा था, लेकिन तब तक आ चुके है हमारे यह बड़े ही expensive momos यहाँ पर और यह बिल इतना क्यों है, हमने तो जितना पेकिया, आपने देखे लिया साड़े 500 रुपए की momos है सबसे पहले यहाँ पर आईए, तीन तरीगी की चटनिया दोस्तों, यह पता नहीं इसमें क्या oil बॉयल डला हुआ है, और फिर है इसके साथ में polo भी, आपका mood बड़ा फ्रेश हो जाएगा यहाँ पर मेरे 20 रुपए वाले momos भी आचुके है आपकेजिंग का डिफरेंस तो देखी सकते है एक तरफ है 5-star की packaging और एक तरफ है 20 रुपए की ठेले वाले momos 20 रुपए की एक प्लेट, बट देखो हम इस चीज से जज नहीं करने वाले हैं कि 5-star के साथ बहुत सारी चटनी आई है, बहुत सारी ये, वो और भी बहुत सारे ताम जाम आए, नहीं हम सिर्फ टेस से जज करेंगे तो यहाँ पर मैंने मगा ली है प्लेट, अब भी देखो यहाँ पर इसके अंदर अल्मोस 6-7 पीस होंगे और ये सिर्फ साथ में एक ही तरीके की चटनी आई है, मियोनेज नहीं आए हैं अगर आप में हो नहीं सखाने वाले हो, तो भाई, आपको थोड़ी निराशा हो सकती है बट कोई नहीं दिखने में ठीक ठाक ही लग रहे हैं, हम तो भाई टेस से जच करने वाले हैं तो साइड में चटनी निकाल लिए, दिखने में तो बहुती खतानाक लग रही है चली आप देखते हैं कि फाइफ स्टार वाले में हमी क्या क्या मिला है पहले तो आप ज़रा इन मोमोस की तरफ देखो यार ये मतलब ऐसा लग रहा है अन्ट इक और इसके साथ में चली ओए भी आया था एवनिस्ली मैं जादा मोमोस नहीं खाती हो तो मुझे इन सब का नाम नहीं पता चलें ज़री बीस रुपए वाले मोमोस अंदर से कैसे लिखते हैं बिलकुल नॉर्मल है ज़री आप बारी है इनको टेस्ट करने की यहां पर आप बहुत शौक होने वाले हो जो मैं बताऊंगी उससे क्योंकि यह 20 रुपर माले मॉमोस तो अफकोस आपको लगी रहा होगा कि आरे तो बहुत ही ओके होंगे और यह बैसे ही थे टेस्ट में मुझे नहीं पसंद आए कहते है कि आप ऐसे ठेले ले से खाओ तो जादा टेस्टी होती है से स्ट्रीट फूद बट मुझे तासा नहीं लगता और यह एक नहीं दो बार खा के कोशिश की मैंदा भी थोड़ा अच्छा लगी मुझे बट नो इस वेरी ओके शे कुछ जादा मैंने सुचा कि क्यों ना मेरी बहन को भी टेस्ट कराया जाए थोड़ा बेटर जज्ज्मेंट हो पाएगा तो मेरी बहन भी यहां पर आकर इने टेस्ट कर रही है यह बहुत जादा मुझे खाती है से मुझे पसंद है तो जो यह बोलेगी मैं तो वही फाइनल बिल्कुल भी मजा नहीं आया अब कोई बात नहीं दोस्तों अभी हमारे पास हमारे 5 Star मोमो भी रेडी है तो चलिए ने टेस्ट करते हैं थेनों चीज में डिप किया टो यह पास्ता बहुत पसंद दूब तो मैंने तीनों चीज में डिप किया निसकों खाया दोस्तों कैनि इन लोगो दूसरों को बोला कि यार चलो एक बार कोशिश करते है क्या पता इन लोगों पसाया मुझे बिलकुल भी पसंद याया फिर मेरी बहन ने बोला कि चल ठीक है मैं खा के देखती हूं तो उसने पहले इसको स्मेल किया उसके बाद में इसको बड़ा वोड़ा भाई य इसको बिलकुल भी पसंद याया उसको फाइनल हो ही चुकाय वर्डिक नहीं पसंद आया भाई हमें अगर दसमें से रेटिंग दी जाए तो थेले वाले को मिलेंगे पांच और जो रेस्टरॉंट वाले मुझे इनको सरफ मिलेंगे चार और सब ने ऐसा ही दिया बाई मेरी जया भूँय मिलेेा उनको बाई झाय हो